हेलो फैमिली कैसे हो स्वागत है पोकेट रेर के एक नए वीडियो में तो आज मैं आपको बताने वालो आप पोकीमोन गो में जॉइस्टिक को कैसे एड कर सकते हो ठीके तो गाइस यह बिगिनर लोगों के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट वीडियो होने वाला है और बहुत कमेंट आता है कि जॉइस्टिक को कैसे एड करें तो यह है वीडियो देख लो आपको पता चल जाएगा तो मैं आपको बताऊंगा आपको कैसे जॉइस्टिक एड करना है एड आपको मैं प्रैक्टिकल दिखा भी दूँगा ठीक है और गाइस देखो जो मेरा मेन एकाउंट है वहाँ पर मैं सबको गीफ्ट नहीं भेज पाता क्यूंकि देखो 100 प्लस फ्रेंड हो चुका है और डेली लिमिट जो गीफ्ट भेजने का होता है वह है 20 तो गाइस मै ऐसे फॉलो करूंगा जो एल्फबेट होता है जैसे ए बी सीडी तो एसे जिन लोगों का नाम आएगा एक दिन में सबको भेज दूँगा नेक्स दिन बी को भेजूँगा उसके बाद सी को भेजूँगा ऐसे करके मैं सबको गीफ्ट भेज पाऊंगा ठीके तो चलो गाइ चलो गाइस वीडियो को शुरू करें तो गाइस आपके पास होना चाहिए पीजी शार्फ या आई पोगो एप अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है आप मुझे इंस्टेगर में डीम करो मैं जुगा लगा दूँगा एन गाइस आपको वह दो एप को इंस्टॉल करने क बाचा था वहाँ पर ही चला जायेगा और अगर आपको ज्रॉस्टलिक पकास तो उसका बी इक ऑल्टेनेट हमें ज्वास्टिक यूंज ना करके भी आपको इबी लोकेशन में आराम से स्पूप कर सकते हो व tipos कर सकते हो व कैसे कर सकते हो जह भी वीडियो में आपको बताने के बाद यहाँ पर जो joystick option है उसको disable कर दो disable करने के बाद आपको क्या करना है return आना है and guys यहाँ पर जो star option है यहाँ पर देख सकते हो tap 2 इसको यह disable रहेगा इसको enable कर दो enable करने के बाद आप जहाँ पर click करोगे आपका character वहाँ पर चला जाएगा and आप walk करते करते Pokemon को भी catch कर पाओगे बहुत ही आसानी से ठीक है guys तो यही था video कैसे आपको joystick को add करना है and आप जोइस्टिक के बिना भी walk कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं है तो guys वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो में जरू लाइक कर देना चैनल में अगर नहीं हो तो subscribe करके जाना तो चलो मिलते हैं next को यह update के साथ